हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। जैसा कि हमने पाठ के पिछले भाग में पढ़ा था हरकारों के बारे में कि उनका क्या कार्य होता था, वे पैदल ही चलकर, पैदल चलते हुए डाक को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया करते थे। अब हम आगे की कहानी पढ़ेंगे, आपको हमारे साथ उंगली रखनी है। आजकल तो संदेश भेजने के नए नए और तेज साधन आसानी से उपलब्ध हो गए हैं। डाक डाक बांटने में हवाई जांच, पानी के जांच और जाने कौन कौन से साधन इस्तेमाल किए जा रहे हैं। जैसा कि यहाँ पे आया है हवाई जांच, जैसे इसे हम स्पीड पोस्ट कह सकते हैं। पानी के जांच, शिप, जैसे आजकल शिप के थ्रू भी लोगों का जैसे बोल सकते पत्र है, डाक है, इन्हें पहुँचाया जाता है और नए नए साधन इस्तेमाल हो गए हैं। डाक विभाग भी पत्र, मनी ऑर्डर के साथ साथ ईमेल, बधाई बधाई कार्ड आदि लोगों तक पहुँचा रहे हैं। अब जैसे हम देख सकते हैं कि मनी ऑर्डर मनी ऑर्डर यानी पैसे से संबंधित ऑर्डर। मान लो जैसे आपको अपने कज़िन को या किसी रिलेटिव को पैसे डालना है तो आप वो पैसे मनी ऑर्डर के माध्यम से, या हम देख सकते हैं कि आजकल फ़ोन में भी काफ़ी सुविधा आ गई है, जैसे गूगल पे हो गया और पेटीएम हो गया, इसके माध्यम से भी हम एक एक ज, एक जगह रहते हुए दूसरे प्लेस पे उसे पैसे सेंड कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे बताया बधाई कार्ड, जैसे मान लो आपको अपने फ्रेंड को बधाई कार्ड देना है या शादी का कार्ड डालना है, तो आजकल हम मोबाइल के माध्यम से या लैपटॉप के माध्यम से इन इन माध्यमों से भी हम बधाई कार्ड है, इनविटेशन कार्ड वगैरह पहुँचा सकते हैं। कबूतरों की उड़ान से लेकर हवाई डाक सेवाओं तक का सफ़र दिलचस्प करने वाला है। हम देखते हैं कि पहले के ज़माने में कहाँ कबूतरों की उड़ान यानी कबूतरों का इस्तेमाल किया जाता था और अभी के युग में हम देखते हैं कि हवाई डाक सेवा लोगों को उपलब्ध हो रही है। तो पिछले यानी पुरातन समय के और अभी के आधुनिक समय की यहाँ पे तुलना करते हुए सभी का नाम बताया गया है। अब हम कहानी आगे की ओर देखेंगे। सोचकर आश्चर्य होता है कि कबूतर जैसा पक्षी संदेशवाहक भी हो सकता है। यदि हम सोचें कि कबूतर संदेशवाहक का कार्य करता है तो थोड़ा सा हमें डाउट होता है कि कबूतर जो है वो किस तरीके से संदेश को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाता होगा। कबूतर की कई प्रजातियां होती है और ये सभी संदेश लाने ले जाने का काम नहीं कर सकते। हालांकि हमको लगता है कि कबूतर जो है वो संदेश लाने ले जाने का कार्य करता है, लेकिन सभी कबूतर इस तरह का कार्य नहीं करते।
गिरहबाजिया हुमर वह प्रजाति है जिसे प्रशिक्षित करके डाक संदेश भेजने के काम में लाया जाता है। अब यहाँ पे गिरहबाज एक शब्द आया है। गिरहबाज यानी वह कबूतर जो उड़ते समय कलाबाजी करता है, यानी कभी वो उल्टा होता है, कभी सीधा होता है, उड़ते समय करतब दिखाता है। तो यहाँ पे बताया कि हुमर प्रजाति और गिराबाज कबूतरों को प्रशिक्षित किया जाता है, उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है कि किस तरीके से डाक डाक को एक जगह से दूसरे जगह पे सही स्थान पे पहुंचाना है। आखिर कबूतर अपना रास्ता ढूंढ कैसे लेता है? तो उन्हें जब प्रशिक्षण दिया जाता है उस समय वो ये सारी चीज़ें सीख लेते हैं। उन प्रवासी पक्षियों के बारे में सोचो और पता करो कि वे कैसे सैकड़ों मील का रास्ता और सही जगह तय कर पाते हैं। अब यहाँ पे प्रवासी पक्षी आया। प्रवासी पक्षी का अर्थ है ऐसे पक्षी जो एक स्थान से दूसरे स्थान पे स्थानांतरण करते हैं, अर्थात जो बारह महीना एक ही जगह पे न रहकर मौसम के अनुसार अपने रहने की जगह को बदलते हैं। जैसे हम देखते हैं कि जैसे जब ठंडी का मौसम होता है तो कुछ पक्षी एक जगह से दूसरे स्थान पे चले जाते हैं और जब गर्मी का मौसम आता है तो वो वापस अपने उसी पुराने स्थान में रहने के लिए आ जाते हैं। तो इसे ही माइग्रेशन या स्थानांतरण की प्रक्रिया कहते हैं, जिसमें पक्षी अपना मौसम के अनुसार जगह को बदलता है। तो इस प्रकार हम देखेंगे कि इस लेख में बड़े ही सुंदर तरीके से संचार के माध्यमों का और डाकिए के बारे में और कबूतर के बारे में काफ़ी अच्छे से वर्णन किया गया है और डाक साधनों के बारे में और आधुनिक युग के संचार माध्यमों के बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से जानकारी हमें दी गई है।